पश्चिम मंगाल हज कमीटी की तरब से आज आसनसोल के रविंद्र भवन में आसनसोल सब्डिविजन से हज पर जाने वाले 98 हाज योकाटी का करन किया गया मौके पर यहाँ आज कमीटी से जुड़े तमाम पताधिकारी उपस्थित थे वहीं इस पूरे कारे पर नजर रखने के लिए पश्चिम बर्दवान जिले के मुखे स्वास्त अधिकारी मौमद सेख यूनुस भी बिसेश रूप से उपस्थित थे उनके निगरानी में यह पूरा कारे सुरू किया गया इस बारे में हज कमीटे से जुड़े डॉक्टर जिसान इलाही ने कहा कि आसन सोल सब्रिजन से 98 हाजी हज के लिए जाएंगे उनका आज टिका करन किया गया बाकी 41 हाजियों का टिका करन दुर्गपूर में किया जाएगा उन्हों ने कहा कि पस्चिमबर्दवान जिले के मुखे स्वास्त अधिकारी के तत्वधान में यह अकारे सुरू किया गया और पस्चिमबर्दवान जिले के स्वास्त दफ्तर के अधिकारीों के निगरानी में यह पूरा काम बहुत अच्छे से किया जा रहा है आज हमारे से सीएमोच ओफिस के तरफ से हज जात्री जो हज पिल्किरिम से दोजार चोबीस के लिए जितने भी जाज जे कराम है उनको वैक्सिनेशन कैम का इवन के गया उनको वैक्सिन दिया जाएगा और जिसमें हमारे आसनस और सब्डिविजन के तरह डिविजन में हमारे साथ शुबह में हमारे साथ लक्टर युनुस साहब जो सीएमोच भी जाना साब है इनके सुपर विजन में हम लोग का काम बहुत बढ़ीए चल ला है तमाम किसी को भी कोई परिशानी नहीं है तमाम हाज हुज्जा कराम जो है अजमीन हज उन लों का वैक्सिन दिया झाल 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 झाल